Hello everyone, I welcome you on our YouTube channel. और आज हम बात करने जा रहे हैं अपनी क्लास ट्वेल्थ की हिस्ट्री के चैप्टर नंबर पाँच yatriyo ke najariye से। चैप्टर का पार्ट वन होने वाला है। टोटल दो पार्ट्स अपलोड किए जाएंगे। इसके बाद क्वेश्चन आंसर वगैरह जैसे भी है वो वीडियोस अपलोड की जाएंगी। नोट्स का लिंक हमेशा की तरह आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और साथ ही साथ हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कीजिए अगर आपको हमसे पर्सनली इंटरेक्ट करना है तो। तो चलिए फिलहाल के लिए चैप्टर की शुरुआत करते हैं, देखते हैं कि इस पार्ट के अंदर हमें क्या-क्या डिस्कस करना है। देखिए सबसे पहले हम ये समझेंगे कि यात्रियों के नज़रिए से मतलब क्या है, पहले ज़माने में यात्रा करने की समस्याएं क्या थी और यात्राएं क्यों की जाती थी, कौन-कौन से मुख्य यात्री थे जिन्होंने भारत के अंदर यात्रा की, और हम पढ़ेंगे अलबीरूनी के बारे में। तो ऐसे मुख्य रूप से तीन यात्री इब्न बतूता और फ्रांसवा बर्नियर। पर पहले हम अलबीरूनी के बारे में पढ़ेंगे और फिर one by one one by one करके सभी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए चैप्टर को शुरू करते हैं। तो यात्रियों के नज़रिए, देखिए पिछले पार्ट में जो हमने पढ़ा था, यानी जो इससे पहला वाला चैप्टर था, उसके अंदर हमने देखा धर्म ग्रंथ के अनुसार से किसको, भारतीय समाज को, यानी भारत के अंदर जितने भी ग्रंथ थे उसके अंदर जो जो बातें वर्णित थी उनके अनुसार हमने देखा कि भारतीय समाज कैसा था। कुछ चीज़ें हमने समझी। अब इस पार्ट के अंदर हम यात्रियों के नज़रिए से भारत को देखेंगे। यात्रियों के नज़रिए से भारत को देखने का मतलब क्या है, यानी ऐसे यात्री जो कि भारत बाहर से, यानी बाहर के देशों से भारत में आए, भारत में रहे, यहाँ की व्यवस्था को देखा और उसके ऊपर कुछ चीज़ें लिखी, तो उन्हीं के नज़रिए हम समझने की कोशिश करेंगे। तो इस पाठ में मुख्य रूप से तीन यात्रियों के बारे में बताया गया है। पहला कौन सा है, अलबीरूनी, दूसरे हैं इब्न बतूता और तीसरे हैं फ्रांसवा बर्नियर। इसमें से पहले यानी अलबीरूनी के बारे में हम इसी पार्ट में पढ़ेंगे और बाकी के दोनों के बारे में नेक्स्ट पार्ट के अंदर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं कि आखिर प्राचीन दौर में यात्राएं की क्यों जाती थी, यानी आखिर क्यों लोग उस दौर में यात्राएं करते थे। तो इसका पहला रीज़न था रुचि। लोगों का इंटरेस्ट होता था, लोगों को इंटरेस्ट होता था। कुछ ऐसे लोग होते थे जिन्हें एक जगह से दूसरी जगह जाना, वहाँ की संस्कृति देखना, चीज़ें समझना पसंद था, तो वो इंटरेस्ट की वजह से क्या किया करते थे, यात्राएं किया करते थे। दूसरा कारण था व्यापार। व्यापार करने के लिए लोग एक जगह से दूसरी जगह आया जाया करते थे। धर्म प्रचार के लिए आपने पढ़ा होगा, पिछले पार्ट के अंदर भी हमने डिस्कस किया था कि लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते थे अपने धर्म के प्रचार के लिए, ठीक है, अपने विचारों को दूसरे लोगों तक पहुंचाने के लिए। इसके अलावा ज्ञान की तलाश, ज्ञान की तलाश में भी लोग एक जगह से दूसरी जगह आया जाया करते थे। इसके अलावा प्राकृतिक आपदाओं के कारण किसी एक विशेष क्षेत्र के अंदर अगर कोई प्राकृतिक आपदा आ जाए, जैसे अकाल पड़ जाए, सूखा पड़ जाए, तो इस स्थिति में भी लोग वो छोड़कर दूसरी जगह जाया करते थे। इसके अलावा नए अवसरों की तलाश में कि उन्हें और अच्छे अवसर मिल सके, वो और डेवलप हो सके और अपने को और तरी अच्छे तरीके से क्या कर सके, इन्हेंस कर सके, तो नई अपॉर्चुनिटीज़ के लिए भी वो एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे। तो ये सब कारण थे जिस वजह से प्राचीन दौर में यात्राएं की जाती थी। पर यहाँ पर आपको एक चीज़ याद रखनी है कि ये यात्राएं करना इतना सरल नहीं होता था। सरल ना होने का मतलब है कि जैसे वर्तमान में हमारे पास बहुत सारे साधन हैं, आपके पास गाड़ियाँ हैं, रेल है, अगर दूर यात्रा करनी है तो हवाई जहाज़ तक है, पर उस समय ऐसा नहीं था, ऐसी कोई भी व्यवस्था नहीं थी। तो इसीलिए यात्राएं करना क्या होता था, इतना आसान नहीं होता था। क्या-क्या समस्याओं का सामना करना पड़ता था इन यात्रियों को? देखिए, पहला तो यात्रा में बहुत लंबा समय लगता था। अगर एक नॉर्मल सी एक उदाहरण दिया जाए तो सिंध, उस समय जिसे सिंध कहा जाता था, यानी आज का जो पाकिस्तान है, वहाँ से लेकर दिल्ली तक आने में लगभग लगभग पचास दिन का समय लगा करता था। ठीक है, यानी अगर अभी आप एक फ़्लाइट करके जाएंगे तो मे बी आठ से नौ घंटे या पाँच से छः घंटे में आराम से यहाँ से पाकिस्तान पहुँच जाएंगे। पर उस समय ऐसा पॉसिबल नहीं था, इतनी छोटी सी दूरी तय करने के लिए भी लगभग पचास दिनों का समय लगा करता था। तो बहुत लंबा समय लगा, समय लगा करता था। दूसरा क्या था, सुविधाओं का अभाव था। सुविधाओं का अभाव होने का मतलब है कि रास्ते अच्छे नहीं थे, इतनी सुविधाएं नहीं थी। अभी जैसे आप कहीं घूमने जाए तो रास्ते में होटल हैं, ढाबे हैं जहाँ पर आप रुक सकते हैं, आराम कर सकते हैं, पर तब ऐसा कुछ नहीं होता था। समुद्री लुटेरों का भय था। ज़्यादातर जो लंबी दूरी की यात्राएं थी वो समुद्र से की जाती थी, तो रास्ते में समुद्री लुटेरों का भी भय होता था कि वो पूरे के पूरे जहाज़ लूट लिया करते थे, और सिर्फ वो जहाज़ लूटा नहीं करते थे बल्कि उसके ऊपर हर व्यक्ति को मार भी दिया करते थे। ठीक है, प्राकृतिक आपदाओं की समस्या रहती थी। मान लीजिए अब आप समुद्र के अंदर हैं, ठीक है, समुद्र के अंदर कोई मान लीजिए तूफान आ जाए, ऐसी स्थिति आ जाए जिससे आपका जहाज़ क्या हो जाए, नष्ट हो जाए या फिर टूट जाए, तो उस स्थिति में प्राकृतिक आपदाओं की भी समस्याएं रहती थी। बीमारियों की समस्याएं रहती थी। सोचिए आप समुद्र के अंदर इतने लंबे समय तक हैं वहाँ पर, और अगर आपको कोई बीमारी हो जाए या फिर कुछ भी ऐसा हो जाए, कोई इन्फेक्शन हो जाए, क्योंकि उस समय इतनी ज़्यादा सफाई वगैरह पर भी ध्यान नहीं दिया जाता था, स्थिति क्या होती थी, सामान्य ही हुआ करती थी, तो बीमारियों की समस्याएं भी बनी रहती थी। इसके अलावा रास्ता भटकने का भय रहता था। अब उस समय गूगल मैप तो होता नहीं था, ठीक है, कि आपने गूगल मैप देखा और आप आराम से एक जगह से दूसरी जगह पहुंच गए। जो कंपास वगैरह हुआ करते थे, ठीक है, वो भी इतने अच्छे नहीं हुआ करते थे, तो इस वजह से जहाज़ के अंदर रास्ता भटकने का भी डर लगा रहता था। तो इन सब वजहों से ये सब क्या थी, यात्रा करने की समस्या है। तो भारत के अंदर अगर हम देखें तो किन किन मुख्य यात्रियों ने यात्राएं की। अब इन सब समस्याओं के बाद भी कुछ यात्री थे जो कि क्या करते थे, एक जगह से दूसरी जगह यात्रा किया करते थे। तो वो कौन कौन से यात्री थे ये हम देखते हैं। तो देखो, वैसे तो अनेकों यात्रियों ने भारत की यात्रा की, परंतु उसमें से जो कुछ मुख्य यात्री थे, ठीक है, उनके बारे में हम पढ़ेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने जो वृत्तांत दिया, वृत्तांत का मतलब है कि अपना जो एक्सपीरियंस शेयर किया किस दौरान, उनकी यात्रा के दौरान, उसके बारे में हमें पढ़ना है। तो मुख्य रूप से तीन यात्री हैं, पहले हैं अलबिरूनी, दूसरे हैं इब्न बतूता और तीसरे हैं फ्रांसवा बर्नियर। तो one by one one by one discuss करेंगे। इस वीडियो के अंदर अलबिरूनी के बारे में डिस्कस करते हैं। तो अलबिरूनी थे कौन? देखिए, अलबिरूनी का जन्म हुआ था नौ सौ ईस्वी में, कहाँ पर? उज्बेकिस्तान में। उज्बेकिस्तान के बारे में आपने सुना होगा, ठीक है। उज्बेकिस्तान देश का नाम है, इसका एक क्षेत्र था, किस नाम से? ख्वारिज्म नाम से, ठीक है। ख्वारिज्म नाम से एक क्षेत्र था और वहाँ पर एक छोटी सी जगह थी, किस नाम से? खीवा नाम से। तो खीवा में इनका क्या हुआ था? जन्म हुआ था, ठीक है। तो जैसे भारत के अंदर दिल्ली और दिल्ली के अंदर कोई एक जगह, उसी तरीके से उज्बेकिस्तान देश के अंदर एक राज्य था, कौन सा? ख्वारिज्म, और उसके एक क्षेत्र खीवा प्रदेश में क्या हुआ था? इनका जन्म हुआ था, ठीक है। उस समय जो ये क्षेत्र था, यानी जो ये ख्वारिज्म क्षेत्र था, ये जो ये जगह थी, ठीक है, ये शिक्षा का एक महत्वपूर्ण केंद्र था, यानी यहाँ पर शिक्षा व्यवस्था बहुत ज़्यादा क्या थी? अच्छी थी, ठीक है। अल बिरूनी ने उस समय की सबसे उच्च स्तरीय शिक्षा क्या की थी? प्राप्त की थी। जैसे वर्तमान के अंदर जो उच्च स्तरीय शिक्षा की लोग पीएचडी कर लेते हैं, उसी तरीके से उस दौर की जो सबसे उच्चतर शिक्षा थी, शिक्षा थी वो इन्होंने क्या की थी? प्राप्त की थी। अल बिरूनी क्या थे? अनेक भाषाओं के ज्ञाता थे, ठीक है। उन्हें मुख्य रूप से अरबी, फारसी, सीरियाई और हिब्रू भाषा आती थी और एक संस्कृत भाषा उन्हें और आती थी जो उन्होंने भारत में आकर सीखी थी, ठीक है। तो अल बिरूनी भारत कैसे आए, ये एक इंटरेस्टिंग स्टोरी है। हुआ क्या कि 1017 में, ठीक है, 1017 में महमूद गजनवी ने ख्वारिज्म पर हमला किया, यानी उज्बेकिस्तान के ख्वारिज्म शहर पर क्या किया? हमला किया। अब जो महमूद गजनवी थे, ठीक है, उनके बारे में हम आगे चैप्टर्स के अंदर पढ़ेंगे, पर आपको ये याद रखना है ये क्या थे, ये एक मुस्लिम शासक थे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने उज्बेकिस्तान के ख्वारिज्म शहर पर क्या किया? हमला किया, ठीक है। अब उस शहर पर हमला करने के बाद वहाँ पर जितने भी कवि और विद्वान लोग थे, ठीक है, उन सभी को ही अपने साथ बंधक बनाकर क्या किया इन्होंने, ये भारत ले आए, ठीक है। और अल बिरूनी भी उन्हीं बंधकों में से क्या थे, एक थे, यानी अल बिरूनी को भी अपने साथ क्या ले आए थे, भारत ले आए थे, ठीक है। अब अल बिरूनी भारत में बंधक के रूप में आए, ठीक है, परंतु धीरे धीरे उन्हें ये क्षेत्र क्या आने लगे, पसंद आने लगे और उन्होंने अपने जीवन के सत्तर साल क्या किए, भारत में ही बिताए। यानी आए तो वो एक बंधक के रूप में थे, पर अपने जीवन के सत्तर साल यहाँ बिता कर गए, उन्हें ये जगह इतनी पसंद आई। अपने जीवन काल में अल बिरूनी ने उस समय भारत में प्रचलित व्यवस्था का अध्ययन किया, ठीक है, उसे देखा, उसे एनालाइज किया, समझा और उनके जितने भी अनुभव थे, यानी जितने भी एक्सपीरियंस थे, उनको अपनी एक मुख्य किताब में लिखा। उस किताब का नाम क्या था, किताब उल हिंद। तो वो भारत आए, किसके साथ आए, महमूद गजनवी के साथ आए, ठीक है, जिन्हें कि वो वहाँ से बंधक बना के लाया था। कहाँ से, उज्बेकिस्तान के ख्वारिज्म शहर से, ठीक है। यहाँ पर आकर उन्होंने चीज़ें देखी, उन्हें पसंद आई, उन्होंने चीज़ों को समझा, संस्कृति को समझा, व्यवस्था को समझा और उस व्यवस्था को समझने के बाद उन्होंने एक किताब लिखी। किस नाम से किताब लिखी, किताब उल हिंद। इसे तहकीक ए हिंद भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये किताब का टाइटल था। अब इस किताब के अंदर था क्या, तो पहले किताब के बारे में जानते हैं। देखिए किताब उल हिंद को लिखा किसने, मैंने अभी बताया अल बिरूनी ने, ठीक है। किस भाषा में लिखा, अरबी भाषा में लिखा गया था। अब ये जो किताब लिखी गई थी ना, ये एक अलग तरीके से लिखी गई थी। अलग तरीके से लिखने का मतलब क्या है कि देखिए इस किताब में होता क्या था, कि ये काफ़ी डिटेल्ड किताब थी, ठीक है। इसके अंदर टोटल 80 चैप्टर्स थे, यानी 80 अध्याय थे, और सभी जो थे वो सरल और स्पष्ट तरीके से लिखे गए थे। जो प्रत्येक अध्याय था, यानी जो हर चैप्टर था ना, वो एक प्रश्न के साथ शुरू होता था, यानी वो किसी भी चीज़ से रिलेटेड प्रश्न हो सकता है। जैसे मान लीजिए हमने लिखा कि सती प्रथा क्या है, तो ऐसे करके एक प्रश्न से शुरू होता था, ठीक है। इसके बाद भारत के अंदर उस व्यवस्था का वर्णन किया जाता था। उदाहरण के लिए अगर मैं आपको बताऊं तो मान लीजिए इन्होंने लिखा कि जाति प्रथा क्या है, तो पहला तो प्रश्न हो गया। उसके बाद ये लिखते थे कि भारत में जाति प्रथा क्या है, ठीक है, और उसके बाद उसकी तुलना करते थे किसकी, अन्य संस्कृतियों से, यानी विश्व के अंदर जो अन्य संस्कृतियाँ है या जहाँ पर ये रहते थे वहाँ जो संस्कृति थी उससे उसका क्या करते थे, कंपैरिजन करते थे। तो इस तरीके से तीन पार्ट्स होते थे हर चैप्टर के। पहला एक क्वेश्चन, दूसरा भारत के आधार पर उसकी संस्कृति और यानी भारत के आधार पर उसका वर्णन, और तीसरा होता था इनकी जो एक जानी हुई संस्कृति थी उसके आधार पर उसका वर्णन। इस किताब में उन्होंने क्या-क्या लिखा, तो इस पुस्तक में उन्होंने भारतीय संस्कृति के बारे में लिखा, भाषा के बारे में लिखा, कला के बारे में, प्रथा के बारे में, मूर्तिकला, त्यौहार आदि के बारे में लिखा। इसी के साथ साथ धर्म दर्शन हो गया, दंत कथाएं हो गई, यानी छोटी मोटी जो कथाएं होती हैं, और चिकित्सा संबंधी जानकारी भी उन्होंने इस किताब में क्या की, शामिल की, ठीक है। इसके अंदर जो कुछ मुख्य बातें उन्होंने लिखी उसमें थी भारत की जाति व्यवस्था के बारे में। तो जाति व्यवस्था की तुलना उन्होंने क्या की, फारस से की। जैसा कि मैंने अभी आपको क्या दिया था, एक एग्जाम्पल दिया था कि पहले भारत के बारे में लिखा, फिर यानी पहले क्वेश्चन रेज किया जाति व्यवस्था का, फिर उसे क्या किया, भारत के बारे में लिखा और फिर फारस के बारे में लिखा। तो चलिए देखते हैं क्या लिखा था इन्होंने जाति व्यवस्था के बारे में। तो अलबीरूनी ने भारतीय जाति व्यवस्था की तुलना फारस की जातीय व्यवस्था से की। भारतीय जाति व्यवस्था के बारे में उन्होंने लिखा कि भाई जो भारतीय जाति व्यवस्था है ना वो ब्राह्मणों द्वारा बनाई गई है, ठीक है, जिसमें मुख्य रूप से चार वर्ण होते हैं। पहले होते हैं ब्राह्मण, दूसरे क्षत्रिय, तीसरे वैश्य और चौथे शूद्र। ये हमने पहले चैप्टर में भी, यानी इससे पिछले वाले चैप्टर में भी पढ़ा हुआ है। एक व्यक्ति के वर्ण का निर्धारण, यानी वो क्या होगा, ब्राह्मण होगा, क्षत्रिय होगा, वैश्य या शूद्र, किसके आधार पर होता है, उसके जन्म के आधार पर। यानी अगर वो ब्राह्मण के घर पैदा हुआ तो ब्राह्मण होगा, अगर वैश्य के घर पैदा हुआ तो वैश्य होगा। इस व्यवस्था में सबसे ऊपर कौन होते थे, ब्राह्मण होते थे, और ब्राह्मणों के बाद कौन हुआ करते थे, क्षत्रिय, फिर होते थे वैश्य और फिर होते थे शूद्र। ये व्यवस्था किस पर आधारित थी, जन्म पर आधारित। ये सब हमने पढ़ा हुआ है। अच्छा, फारस में क्या होता था, तो फारस की जाति व्यवस्था के बारे में उन्होंने लिखा कि फारस में मुख्य चार वर्ण थे, ठीक है। पहले कौन थे, घुड़सवार और शासक वर्ग, जिसे नाइट्स कहा जाता था। दूसरे थे भिक्षु और पुरोहित वर्ग, ठीक है। तीसरे आते थे चिकित्सक, वैज्ञानिक वगैरह, यानी जो ऐसे ऑक्यूपेशंस में थे, ठीक है। और फिर चौथे आते थे कृषक और शिल्पकार। तो इस तरीके से इन चारों को बांटा गया था। इस व्यवस्था में वर्ण का निर्धारण कैसे किया जाता था, व्यक्ति द्वारा किए जा रहे काम के आधार पर होता था। तो जो बेसिक जो डिफरेंस हमारे को दिखाई दिया कि भारत में जो व्यवस्था थी ना वो जन्म के आधार पर थी, ठीक है। और जो फारस की जाति व्यवस्था थी वो किसके आधार पर थी, उनके द्वारा किए जा रहे काम के आधार पर थी। तो अल्बीरूनी ने लिखा इसके बाद कि भाई जातिगत व्यवस्था तो हर जगह थी, पर भारत में जो जातिगत व्यवस्था थी ना, पहली बात तो वो अत्यंत कठोर थी और भेदभावपूर्ण थी, क्योंकि जन्म के आधार पर किसी की योग्यताओं का आकलन करना यानी उन्हें समझ लेना वो क्या था, बिल्कुल उनके हिसाब से गलत था। ब्राह्मणवादी व्यवस्था के अंदर अस्पृश्यता भी थी, यानी अनटचेबिलिटी भी थी, यानी कुछ ऐसे लोग थे जिन्हें क्या माना जाता था, छू ना, छू नहीं सकते थे, जिन्हें अछूत माना जाता था, उसे भी उन्होंने क्या किया, पूर्ण रूप से गलत बताया। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भाई किसी भी व्यक्ति को ना जन्म के आधार पर अपवित्र नहीं माना जा सकता, ठीक है, क्योंकि हर अपवित्र चीज़ पवित्र होने का प्रयास कर सकती है, यानी हर किसी के पास हक है कि अगर उसके ऊपर कुछ गलत चीज़ बोली गई है या फिर उसे गलत बताया गया है तो वो उसे क्या करे, सही सिद्ध करे। पर जन्म के आधार पर किसी को गलत बता देना, किसी को अछूत बता देना अल्बीरूनी को सही नहीं लगा। तो इस तरीके से उन्होंने भारतीय जाति व्यवस्था की क्या की, आलोचना की। तो ये था अल्बीरूनी के बारे में। बाकी दोनों जो भी विचारक थे उनके बारे में हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर, इसीलिए दोनों पार्ट्स को ज़रूर देखिएगा। नोट्स का लिंक आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और पर्सनल इंटरेक्शन के लिए। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो तो आप वहाँ पर क्लियर कर सकते हैं। सब्सक्राइब कीजिए चैनल को ऐसी और वीडियोस के लिए, और साथ ही साथ एक लाइक छोड़कर जाइए, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है ऐसी और वीडियोस बनाने के लिए। Thank you.